21 मार्च को पश्चिम बंगाल के बीरभूम के बगटुई गांव में एक ऐसा दर्दनाक हादसा हुआ जिसने सभी को दहला दिया। इस हादसे ने लोगों को इतना डरा दिया कि अब गांव से लोग पलायन करने पर मजबूर हो गए। जहां एक तरफ बीरभूम में तबाही का मंजर है, लोग डरे हुए हैं, तो BJP इसमें मौके की तलाश कर रही है। BJP नेताओं के प्रतिनिधि मंडल एक के बाद एक मौका वारदात की ओर दौड़ लगा रहे हैं और निशाने पर है पश्चिम बंगाल की सीएम mamata banerjee. बंगाल के राज्यपाल जगदीप धनखड़ ने भी ममता राज में कानून व्यवस्था की स्थिति पर सवाल उठाते हुए इसे जंगल राज तक बता दिया। दूसरी ओर राज्य सरकार भी इस घटना से हैरान परेशान दिख रही है। बंगाल में एक दशक में इस तरह की घटना नहीं हुई है जब एक साथ आठ लोगों की जान ले ली जाए। ऐसे में सरकार बैकफुट पर है। राज्य की सीएम mamata banerjee ने घटना की निंदा करते हुए कहा कि आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। ऐसी घटनाएं यूपी गुजरात में भी हुई हैं, लेकिन मैं इस कारण बंगाल की घटना पर पर्दा डालने की कोशिश नहीं करूंगी। BJP की ओर से पहले इसमें सांप्रदायिक एंगल तलाशा गया, सोशल मीडिया पर खबर को सांप्रदायिक चश्मे से देखने की भी शुरू किया गया, लेकिन टीएमसी सरकार ने साफ कर दिया कि मामला स्थानीय रंजिश का है, इस घटना का सांप्रदायिकता से कोई संबंध नहीं है। तो क्यों बीरभूम में BJP का सांप्रदायिक कार्ड नहीं हो पाया सफल? इसी की पड़ताल करेंगे हम अपनी इस स्पेशल रिपोर्ट में। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि बीरभूम के बगटुई गांव में ऐसा क्या हुआ जिससे अचानक लोग उग्र हो गए और आठ लोगों की जान चली गई। बीरभूमि पंचायत के उप प्रधान और टीएमसी के वरिष्ठ नेता भादु शेख सोमवार की शाम को गांव के पास एक चाय की दुकान पर चाय पी रहे थे। उसी समय कुछ अज्ञात लोगों ने उन पर बम से हमला किया, जिससे शेख गंभीर रूप से घायल हो गए। शेख को रामपुरहाट अस्पताल में इलाज के लिए ले जाया गया, लेकिन इससे पहले ही उनकी सांसें थम चुकी थीं। डॉक्टरों ने शेख को मृत घोषित कर दिया। इसके बाद अचानक ही गांव में हिंसा भड़क गई। गुस्साए लोगों ने आठ से दस घरों में आग लगा दी, जिसमें आठ लोगों की मौत हो गई है। एक घर से ही सात शव बरामद हुए, जबकि एक व्यक्ति की जान इलाज के दौरान चली गई। घटना से पूरे इलाके में सनसनी फैल गई है। घटना की जानकारी जैसे ही हुई, सोशल मीडिया पर तुरंत ही ममता सरकार की घेराबंदी शुरू हो गई। फर्जी तस्वीरों के साथ फर्जी खबरें वायरल होने लगी हैं कि टीएमसी के गुंडों ने हिंदुओं की बस्ती पर हमला कर निर्दोष हिंदुओं को मार दिया। ममता राज में हिंदू सुरक्षित नहीं है। दावा तो यहां तक किया जाने लगा कि मरने वाले BJP के कार्यकर्ता थे, जिन्हें ममता के विरोध की कीमत चुकानी पड़ी। दरअसल शुरुआत में सिर्फ टीएमसी नेता भादु शेख की हत्या की खबर ही सामने आई थी, लेकिन जैसे ही मरने वाले बाकी लोगों के नाम सामने आए, वैसे ही इस झूठ का पर्दाफाश हो गया, क्योंकि मरने वाले सभी लोग अल्पसंख्यक समुदाय से ही ताल्लुक रखते हैं। जैसे ही मामला साफ हुआ, BJP नेताओं के बयान भी बदल गए और वो अब ममता राज में कानून व्यवस्था पर सवाल उठा रहे हैं।
ममता सरकार ने घटना की जांच के लिए एसआईटी का गठन किया है। दूसरी ओर कोलकाता हाई कोर्ट ने भी घटना का स्वतः संज्ञान लेते हुए सुनवाई शुरू कर दी है। कोर्ट ने सभी पक्षों से सवाल किया कि अगर किसी को आपत्ति नहीं है तो क्यों ना मामला cbi को सौंप दिया जाए। cbi ने भी साफ कर दिया कि अगर कोर्ट निर्देश देता है तो वो इस मामले की जांच करने को तैयार हैं। लेकिन cbi और बंगाल सरकार के बीच जो पिछले कुछ दिनों से टकराव हुए हैं, उसके बाद ममता सरकार cbi जांच को लेकर मुश्किल में जरूर दिख रही है। फिलहाल मामले की जांच बंगाल एसआईटी ने शुरू कर दी है। दो दर्जन के करीब लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। घटनास्थल पर BJP के बड़े नेता पहुंचने लगे हैं। BJP के केंद्रीय नेतृत्व ने एक टीम बनाकर मौके पर भेजी है। बंगाल में नेता प्रतिपक्ष शुभेंदु अधिकारी तो मौके पर पहुंच भी गए, वो ममता सरकार पर सवाल उठा रहे हैं। दूसरी ओर बंगाल की सीएम ममता बनर्जी ने साफ कर दिया है कि घटना को राजनीतिक चश्मे से ना देखा जाए, किसी को घटनास्थल पर जाने से नहीं रोका जा रहा। ये बंगाल है, यूपी नहीं, जहां घटनास्थल पर जाने से विपक्षी दलों को रोक दिया जाता है। दूसरी ओर टीएमसी नेताओं ने दावा किया कि वो बंगाल को यूपी बनने भी नहीं देंगे। मामला राजनीतिक नहीं बल्कि रंजिश का है। जांच में जुटे अधिकारी भी दावा कर रहे हैं कि ये मामला रंजिश का ही है। जांच अधिकारियों ने बताया कि बीरभूमि जिले के बगटुई गांव में दो मोहल्ले हैं, पूर्व पाड़ा और पश्चिम पाड़ा। शेख का मकान पूर्व पाड़ा में है, जहां उनके समर्थकों की अच्छी तादाद है, जबकि पश्चिम पाड़ा में दूसरे गुट का दबदबा है। गांव में दोनों ही गुटों के बीच कई सालों से रंजिश चल रही है। जैसे ही शेख की मौत की खबर पूर्व पाड़ा में पहुंची, पूरे गांव में भारी उत्तेजना फैल गई और एक घंटे के अंदर ही कुछ लोगों ने पश्चिम पाड़ा में आठ से दस घरों में आग लगा दी। जब तक प्रशासन एक्शन में आता, आठ लोगों की मौत हो गई। घटना की खबर मिलते ही सीएम ममता बनर्जी के निर्देश पर एसडीपीओ और रामपुर हाट के ओसी को हटा दिया गया। जांच का जिम्मा एसआईटी को सौंप दिया गया है। एक ओर जांच चल रही है तो दूसरी ओर राजनीति भी तेज हो गई है। पुलिस महानिदेशक मनोज मालवीय ने बताया कि करीब दो दर्जन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। जांच में जिसका भी नाम आएगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। इस पूरे मामले में एक बात साफ है, हमला करने वाले और पीड़ित पक्ष दोनों ही एक ही समुदाय से हैं और ये बहुसंख्यक नहीं है। लेकिन फिर भी BJP इस मुद्दे की आड़ में ममता सरकार को अस्थिर करना चाहती है। BJP राज्य में राष्ट्रपति शासन की बात कर रही है, दूसरी ओर ममता बनर्जी BJP को कोई भी मौका देने को तैयार नहीं है। बंगाल की सीएम ममता बनर्जी ने कहा कि पश्चिम बंगाल में सरकार हमारी है, हमें अपने लोगों की चिंता है, हम कभी नहीं चाहेंगे कि किसी को तकलीफ हो। बीरभूम रामपुरहाट की घटना दुर्भाग्यपूर्ण है। मैंने ओसी एसडीपीओ को तत्काल बर्खास्त कर दिया है। मैं रामपुरहाट की घटना को सही नहीं ठहरा रही हूं, लेकिन गुजरात और राजस्थान में भी इस तरह की घटनाएं हो चुकी हैं। हम निष्पक्ष कार्रवाई करेंगे। ये बंगाल है, उत्तर प्रदेश नहीं। मैंने तृणमूल कांग्रेस का एक प्रतिनिधिमंडल हाथरस भेजा था, लेकिन हमें जाने नहीं दिया गया। लेकिन हम किसी को यहाँ आने से नहीं रोक रहे हैं।
ममता बनर्जी के तेवरों से साफ है कि वो अपराधियों को संरक्षण नहीं देंगे और न ही विपक्ष की आवाज दबाएंगी। बंगाल के राज्यपाल जगदीप धनखड़ के बयान पर भी ममता ने आपत्ति जताते हुए उन्हें पत्र लिखा है, जिसमें ममता ने कहा कि आपके बयानों में बंगाल सरकार को धमकाने के लिए दूसरे राजनीतिक दल का समर्थन करने वाले स्वर सुनाई दे रहे हैं। ऐसे बयानों से जांच के काम में बाधा पहुंचेगी। बीरभूम की घटना के साथ राजनीति का कोई लेना देना नहीं है। ये बात टीएमसी भी कह चुकी है और पुलिस भी। और जो तथ्य सामने आए हैं उसमें भी साफ है, इसका ना तो दो समुदाय की लड़ाई से कोई वास्ता है और ना ही दो राजनीतिक दलों की ये लड़ाई है। ये घटना इलाके पर कब्जे की लड़ाई का नतीजा है। पुलिस ने भी निजी दुश्मनी के चलते भादु शेख की हत्या की बात कही है। उसके बाद आगजनी की घटना उसका बदला लेने के लिए हुई। टीएमसी के प्रवक्ता कुणाल घोष ने कहा है कि रामपुरहाट में आग से मौत का राजनीति से कोई लेना देना नहीं है, ये स्थानीय ग्रामीणों का संघर्ष है। एक दिन पहले टीएमसी नेता की हत्या की गई थी, वो बेहद लोकप्रिय थे। उनकी मौत के कारण लोगों में भारी नाराजगी थी। अब घटना की जांच के बाद ही पूरी स्थिति साफ होगी। शुरुआती जांच में साफ हो गया है कि घटना का राजनीति से कोई संबंध नहीं है, लेकिन BJP फिर भी इसे राजनीति से जोड़कर ममता सरकार को बर्खास्त करने की कोशिश में जुटी हुई है। ऐसे में ये तय है कि ये मुद्दा अगले कुछ दिनों तक राजनीति लगातार गर्माता रहेगा।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें DB live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।